स्वागत है आप सभी का मन्चे कला चैनल पर आज मैं बात करने वायू प्राइवेट स्पूल टीचर्स की प्राब्लम्स के बारे में as a private teacher मुझे पता है कि प्राइवेट स्पूल टीचर्स में वो क्या-क्या प्राबब्लम्स face करें हैं कुछ teachers को उनकी salary बिलकुल ही मिल रही है, जबकि वो online classes अटेंड तरवा रही हैं अपने बच्चों को, कुछ teachers हैं जिनको job से ही निकाल दिया गया है, कुछ हैं जिनको half salary मिल रही है, ऐसे में कोई भी उनकी सुन रही रहा, कुछ parents तो ऐसे हैं जो pay कर ही नहीं सकते, fees उनका काम बंद हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो इस चीज का नाजाईज फाइदा उठा रही हैं, तो ऐसे में बिचारे जो teachers हैं, कुछ teachers ऐसे हैं, जिनके घर का हुजा रहा है, जो teachers की salary से ही होता है, उनके घर पे और कोई earn करने वाला नहीं है, ऐसे में उन घरों का हाल बुरा हो गया है, उन्होंने किसी और काम को अपना लिया है, जिन्होंने इतनी कुशी कुशी से इस career को join किया था, अब वो मुझबूर हो गए हैं किसी और काम को अपनाने के लिए, तो मेरा सभी से ही कहना है, जो भी मेरी वीडियो को देख रहे हैं, कि अगर आप अपने बच्चों को private school में पढ़ा रहे हैं और आप fees देने के काबिन हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करें, स्कूल को proper fees पे करें, क्योंकि आप वही हैं, टीचर से ही हैं एक जो सही मार्ग दर्शन देते हैं बच्चों को, हमेशा उनको सही रास्ते पे चलाते हैं, अगर आप पे करने के काबिन हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करें, private school टीचर्स की जो salary है, earning है, वो बच्चों की fees पे ही होती हैं, थैंक यू